तो आज आप सबकी रिक्वेस्ट पे हम करने वाले हैं साइल लॉक चैप्टर साइलोजिजम तो आज जो बेसिक हम कॉंसेप्ट करेंगे आपको मैं सारे जो केसिस हैं वह समझाऊंगा आने वाले कुछ दिनों में अगले सेशन में थोड़े डिफिक्ट लेविल के कोशन करें तो आज मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करने वाला हूँ आप में से बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं जो मेरे क्वांट की और रीजनिंग की जो लिक्चर्स हैं उस पे डिपेंडेंट है जो नहीं स्टार्ट किया है यह उनके लिए बनाना बहुत जरूरी था तो चलि दाजिस्ट जो है इνस्टॉल कर रहोएं इस पे आपको सारी अपडेट समा बेंगी सारे मेरे नोट मिलेंगे सारे कोई सes मिलेंगे जींगे ज़िके डाजिस्ट ज़रूर इंस्टॉल करें इसमें हमारी सारी वेडियो सारे नोट्स सारी मॉक टेस्स सब कुछ इसमें अवेलिबल है तो यह दो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है और प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए पहला केस देखिए मैं आपको images के साथ थोड़ा explain करने वाला हूँ all का केस देख लें all a is b देखिए यह all का सरकल है पहले मैं आपको wind diagram से ही सिखाऊंगा ताकि आपका जो base है वो strong हो जाए all यह देखिए all a यह वाला position all a is b सारे का सारा जो a है वो b वाले जो बड़ा सरकल है उसका part है all a is b all b is a सारे का सारा जो b सरकल है यह बड़े सरकल a का part है इसको एक बार समझ लीजिए सबसे पहला step जब भी आप siloq का chapter करते हैं तो ये cases समझना ही पहला step है, सबसे पहले all वाला case समझ लीजिए, all a is b, all b is a, अगला जो important case जो है, some a is b, और some b is a, दोनों a की बाते हैं, a का कुछ part, जो है, a का कुछ part, ये देखिए, इतना सा part, ये b हो सकता है, और ये यहाँ पे भी आ सकता है, b ये से भी आ सकता है, और कैस से भी आ सकता है, right, some b is a, तो similar way में, some b is a, b का कुछ part जो है, वो a है, ये देखिए ध्यान से, no a is b, a का कोई भी part b नहीं है, a अलग है, b अलग है, right, तो चलिए, थोड़ी से cases अभी मैं आपको करवाता हूं, थोड़ी से example देता हूं, all a are b, अभी इसकी तीन तरह के डाइगराम बन सकते हैं, पहला देखिए, all a, सारे जो a हैं, वो b का part है, right, या a और b दोनों बराबर हैं, क्योंकि all a are b, यहाँ पे sumbam का कोई check कर रही है, all a are b, या देखिए, इसको देखिए, या ऐसे भी हो सकता है, चलिए, ये और ये वाला case तो बिलकुल सेम हो गया, इन दोनों को देखिए, ये दो cases जो है, ये बिलकुल हो सकते हैं, जब भी आपसे बोला जाए, all a are b, तो ये दो cases जो है, ये हो सकते है, all a are b, या फिर a जो है, बिलकुल बराबर ही हो सकता है, तो अभी conclusion देखिए, all a are b, that is correct, ये तो वैसे भी दिया हुआ था, sum of the a are b, चा क्या conclusion follow करती है, sum a are b, अब दोनों को देख लीजिए, sum a are b दोनों को follow करता है, तो ये भी बिलकुल सही है, sum b are a, दोनों आप diagram देखिए, sum b, पहले में भी ये वाला पार्ट देखिए, ये b भी है और a भी है, ये तो पूरे का पूरा a are b बराबर ही है, ये भी सही है, sum a are not b इसको ध्यान से देखिए, क्या ये follow करता है के नहीं करता, sum a are not b, क्या कुछ a जो है, या कुछ b are not a, कहां से कुछ नहीं follow कर रहा है, ये conclusion follow कर रहा है, क्या कहीं पर possibility है कि कुछ a जो है वो b नहीं है, या जो कुछ b है वो a नहीं है, तो ये वाला देखिए, sum a are not b, ये तो बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है क्योंकि all A, R, B तो sum B ये तो पॉसिबल नहीं है दूसरे वाला देखिए यह यहाँ पे यह वाला यह जो statement है यह important है sum B, R, not A यह इसके हिसाब से पहले diagram के हिसाब से true है क्योंकि यह वाला portion जो है यह B, A नहीं है लेकिन जबकि यह वाला जो diagram है इसके हिसाब से यह false है तो जब भी आपको ऐसा कुछ scene आए तो यह false ही है पहले diagram के हिसाब से true है जबकि दूसरे diagram के हिसाब से अगर false है तो यह false ही है, right तो यह समझ लीजी बहुत important है सारे के सारे question इसी जो एक statement के उपर depend करते है आप क्या करते है mostly students क्या करते है एक diagram बनाते है अगर यहाँ पर true आगए तो true tick करके आ जाते है नहीं आपने जो भी possibilities है दूसरे diagram की possibility है वो बनानी है और देखना है क्या यह जो statement है यह conclusion इस conclusion इससे यह conclusion आ सकता है के नहीं आ सकता बहुत basic था यह एक और case करते है some and some not का some A are B यह तो वैसे basic diagram था अब यहाँ पर देखिए some of the A are B यह possibilities बन सकती है फिर से some of the A are B पहली जो possibilities हमने करी थी all A are B अब यहाँ पर possibilities देखिए some of the A are B यहाँ पर कुछ negative condition नहीं है तो यह सब possibilities हैं आपके लिए yes बिल्कुल है तो conclusion आप draw कर सकते हैं all B are A all of the B all of the B are A अभी अगर इसको देखूं मैं तो false हो जाता है अगर एक भी false आगा है तो false है some B are A तीनों को आप देख लें true ही निकलता है no A is B अभी ध्यान से तीनों अगर statement को अगर आप देखे no A is B तो यह बिल्कुल follow नहीं करता है आपने सभी जो आपने diagrams बनाए हैं एक statement को लेगे सभी जो क्या कहते हैं diagrams हैं उसमें सेम तरहां का आपका conclusion निकलना चाहिए अगर एक में भी आपका false आ जाता है तो वो negate कर देता है इसको ध्यान से एक बार देख लें समझ लें save बर के रख लें चाहें लिख के रख लें notes है आपके लिए यह जो मैंने अभी तक पीछे जो बनाए है यह कह लिजिए उसका एक summary है देख लें जो मैंने starting में किया था आपके लिए all a or b वाल a or b या sum a or b तो यह उसका मैंने क्या कहते हैं एक summary बना दिया है आप students के लिए इसको please save कर लें या लिख के रख लें चलिए question करते हैं आपके लिए question करना बहुत ज़रूरी है बहुत basic question है ऐसे questions चलिए एक clerical level में तो देखने को मिल सकते हैं पियर level में देखने को नहीं मिलेंगे यह question कराने का मेरा main motive है आपको basic समझाने का when diagram से कैसे questions solve करते हैं लोग equations से भी करते हैं बहुत सारे teachers वो भी आपको करवाऊंगा लेकिन अभी जो आपका base strong करने के लिए यह when diagram करवाना बहुत ज़्यादा जरूरी है statements देखिए all a are b all the a are b सारे जो साथ साथ में आप अपना draw करते रहिए all मैं कहूंगा pause कर लीजिए वीडियो को और यह सारे जो statements हैं इनको draw कर लीजिए एक बार पहले draw कीजिए और फिर compare कीजिए तो मुझे पहले से करना पड़ता है all a are b all यह देखिए सारे के सारे जो a है वो b का part है यह पहली statement तो यहाँ पे आगी some b are c b का कुछ एक part जो है यह देखिए यह जो part है b का कुछ एक जो part है यह c है राइट यह वाला जो portion है यह जहाँ पे जो मिलता है no b is d अभी d जो है यह वाला circle जो है यह इसके अंदर नहीं आ सकता है यह बड़े वाले circle के b के अंदर नहीं आ सकता तो यह statements यह कहती है लेकिन अभी यह दूसरी statement देखिए यह दूसरा diagram देखिए similar diagram है with some एक क्या कहते है थोड़े से change के साथ यहाँ पे कहीं दिया हुआ है कि c और d का कुछ भी relation दिया हुआ है क्या अभी no b is d no b is d इस statement के accordingly यह जो d circle है यह बड़े वाले b circle से बाहर होना चाहिए लेकिन c और d में कुछ भी relation नहीं दिया हुआ तो यह भी एक possibility बनती है आपने यह conclusions जब solve करनी है जब conclusions निकालनी है तो किसी भी एक diagram के basis पे नहीं बना सकते आपको दोनों diagram को consider करना पड़ेगा तो अभी देखिए ध्यान से देखिए no c is d अभी पहले diagram के accordingly तो यह true है लेकिन इसको देखिए no c is d क्या possible है no c is d possible है बिल्कुल नहीं possible यह false है क्योंकि c d का part हो सकता है right no a is d अभी ध्यान से देखिए यहाँ पे यह वाली statement देखनी जरूरी है no a is d अभी इसने बोला हुआ है कि यह बड़े वाला जो b का circle है d इसका part नहीं हो सकता है चाहे कुछ भी हो जाए d और b अलग लग रहेंगे और a हमने पहले से देखा हुआ था a जो बड़े वाले circle b इसका part है तो यह d कुछ भी हो जाए हमेशा देखिए हमेशा बाहर ही रहेगा यह बड़े वाले circle से कुछ भी हो जाए d यहाँ आ सकता है यहाँ आ सकता है लेकिन यह b के अंदर नहीं जा सकता यहाँ आ सकता है लेकिन यह b के अंदर नहीं जा सकता तो that mean what no a is d is always true basic तरीके से समझे logic लगाई है some c are not d अब यह ध्यान से देखिए यह वही फंडे पे आ रहे हैं यह बड़े वाला सर्कल जो b है यह बड़े वाला जो सर्कल b है d इसका पार्ट कभी नहीं हो सकता d इसका पार्ट कभी नहीं हो सकता that means what यह जो c का थोड़ा सा यहतना सा पार्ट है यह वाला जो पार्ट है यह वाला इसकी बात कर रहा हूँ मैं ये वाला जो part है इसमें D कभी नहीं आ सकता कभी ऐसे नहीं हो सकता कि D यहाँ पे आ जाए नहीं D जो ये बड़े वाले circle के हमेशा बाहर रहेगा तो ये कुछ एक part है जो कभी D नहीं बन सकता तो some C are not D is true, कोई भी आप जो possibility लगा लीजिए तो ये true नहीं हो सकता तो यहाँ पे जो पहला conclusion है ये ही false है, बाकी के तो conclusions है ये true है अगला question करता हूँ कहूंगा कि आप एक बार video को pause करके जरूर एक बार try करें कभी भी lecture मेरा देखते हैं, quant का देखते हैं चाहे reasoning का देखते हैं वीडियो को pause करके खुद solve करने की जरूर आदत डालिए आपके लिए बहुत अच्छा होगा जब solve नहीं होगा फिर अपना वीडियो स्टार्ट करेंगे तो ज्यादा अच्छे से समझ आएगा तो all girls are good all the girls are good some good some good are women कुछ भी assume नहीं करना है साइलोग में कुछ भी assume करके नहीं चलना है some good girl अगर मैंने बोला तो मेरे मुझ से निकला लेकिन यह माइंड में नहीं होना चाहिए माइंड अपना आप जब भी साइलोग करते हैं कुछ भी assume नहीं करना है आपको इसको ध्यान से देखिए यह डाइगराम आपका बनेगा simple all girls are good all girls जो है यह बड़ा बड़ा जो circle है good इसका part है all girls are good all girls यह जो छोटा circle है यह girls है और यह बड़ा circle जो है good वाला इसका part है some good are women यह some good जो है यह जो बड़ा circle है इसका कुछ part woman है right अभी ध्यान से देखिए यह जो यह वाला circle है woman वाला यह यहाँ भी आ सकता है यहाँ भी आ सकता है कहीं भी आ सकता है जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया यह कहीं भी आ सकता है तो अभी conclusion देखते है some women are girls पहला conclusion है some women are girls some women अभी अगर यहाँ पे circle होता तो false होता, लेकिन अगर यहाँ पे है तो this could be true right, some women could be the girls, no woman is a girl no woman, यह contradictory होगी पहले वो कह रहा है some women are girls अगर मैं यह बात कहूं, तो यहाँ पे अगर circle हो, तो यहाँ पे some girls are women, यह true है, लेकिन no woman is a girl, यह true नहीं है अगर no woman, अगर यह वाला circle ही, मैं इसको true मानू, यह यहीं पे है, तो no woman is a girl इसको satisfy करता है, तो फिर पहले वाले को satisfy नहीं करता है, लेकिन अगर मेरा circle woman वाला यहाँ पे आ जाए, तो यह दूसरे वाले को satisfy नहीं करता है पहले वाले को satisfy करता है तो इसका आंसर क्या बनेगा either one और second conclusion follows either one or two दोनों एक साथ follow नहीं करते हैं या तो पहला satisfy करता है या दूसरा satisfy करता है अगर मैं circle को यहाँ पे रखता हूं तो मेरा जो है no woman is a girl यह दूसरी conclusion को follow करता है लेकिन जब मैं यह circle को यहाँ पे ले जाता हूं या उपर ले जाता हूं या कहीं पे ऐसे ले जाता हूं तो यह जो है यह पहली वाली जो some women or girls इसको follow करने लग जाता है तो यह basic सा funda समझी है यह जो session करवाने का मेरा main motive भी यह है कि आपको diagram बनाना से खाना अभी दुबारा से एक और question करते है थोड़ा सा यह जादा चार statements आगी है इसमें थोड़ा सा complicated हो जाएगा All the pencils All the pens are pencils पहले थोड़ा सा समझी है इसको pause कीजिए वीडियो को और कोशिश कीजिए एक पर खुद से solve करने की आपको दो question मैंने करवा दी है cases मैंने करवा दी है अभी it is your duty कि आप खुद से थोड़ा सा try करें कि यार मैं कैसे अभी दिमाग लगा है नहीं होगा कोई problem नहीं है अगर आपने अभी अभी तयारी स्टार्ट की है तो शायद हो सकता आपसे ना हो बहुत सारे students ऐसे हैं जो कफी देर से तयारी कर रहे हैं 6-7-8 महीनों से वो यह बहुत असानी से कर लेंगे और आपके लिए जिन्होंने बहुत देर से तयारी कर रहे हैं यह revision आपके लिए थाबित होगा तो यह question देखिए all pens are pencils some pens are erasers all papers are books and all erasers are books इसको अगर मैं draw करूँ तो यह देखिए यह अगर मैं draw करता हूँ तो यह देखिए यह मेरा दो जो है possibilities मेरी बनती है जहां से देखिए पहला all pens are pencils all pens देखिए all pens जो है यह बड़े वाला जो circle है pencils इसका part है यह पहला statement draw कर दिया some pens are erasers some of the pens यह देखिए यह वाला जो portion है some pens are erasers तो यह भी draw कर दिया all papers are books all papers are books sorry all papers are books all papers यहां पे papers है all papers are books all papers are part of the bigger circle all erasers are books all erasers are books अभी यहां पे ध्यान से देखिए यह जो circle है यह जो circle है शायद मैंने एची से draw नहीं किया है all erasers are books यहां पे ऐसे होना चाहिए यह देखिए यह पूरा ऐसे cover करेगा यह end to end इसको cover करेगा ओके तो यह दूसरी possibility भी देख लीजिए बन सकती है ध्यान से देखिए pens और pencils वाला तो वहीं पे रहेगा लेकिन जो papers है इसको देखिए यह ध्यान से देखने वाला है जो papers है इसका क्या दिया हुआ है all papers are books अभी यह जो papers all papers are books यह यहाँ पे भी आ सकता है यह यहाँ पे भी आ सकता है papers यहाँ पे भी papers आ सकता है यह यहाँ पे भी आ सकता है यह papers कहीं भी आ सकता है यह लेकिन books के यह papers है यह books के अंदर होना चाहिए तो यही मैंने यहाँ पे कर दिया है अभी conclusion देखते हैं some pencils are books क्या कुछ pencils are books हैं के नहीं हैं अभी सबसे पहले मैं पहले diagram के accordingly सारी conclusion को देखूंगा जब पहले diagram के बाद मैं दूसरे diagram के आऊँगा मैं तो confused हो जाता बंदर some pencils are books कुछ एक pencils जो है पहली statement के accordingly yes some pencils are books यह जो portion जो बना है यह देखिए यह true है some books are pens अभी इसके हिसाब से some books are pens जी हाँ बिल्कुल possible है क्योंकि some of that यहाँ पे पहले हमने लिखा था erasers का एक point था देखिए some pens are erasers जहाँ पे some pens are erasers तो यह जो erasers था इसका pens का part था यह दोनो black वाला और यह green वाला circle जो है इस पे कुछ एक जो portion था यह common था और यह जो books है यह बड़ा circle है और erasers के अंदर है तो यह जो दूसरी statement भी है यह बिल्कुल follow करती है दोनों two है no pen is paper no pen is paper इसके accordingly यह वाले diagram के accordingly यह true है लेकिन अभी हम दूसरा diagram देखते हैं दूसरे diagram में सबसे पहले देखिए no pen is paper जो मैंने आपको पहले पता इस वैसे question में कोच नहीं था इसमें यह था कि यह paper वाला circle है इसको आप घुमा के कहीं विड़ा रख सकते हैं यहाँ पे भी रख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे इस पे यह भी paper हो सकता है बिल्कुल हो सकता है अगर यह paper हो गया तो जी यह बिल्कुल negate करता है दूसरे diagram है जो हमने यह जो बनाया था यह जो second diagram बनाया था इसमें यही main दिया हुआ है कि यह जो paper वाला जो circle है इसको कहीं भी रख सकते हैं क्योंकि इसके accordingly इन्होंने यह दिया हुआ है जी यह जो paper वाला circle है यह books वाले बड़े circle में कहीं भी हो सकता है समझ रहे हैं इन्होंने बस इतना दिया है कि all papers are books मतलब यह जो all papers यह जो paper वाला circle है इसको घुमा के आप कहीं भी रख लो तो उसके according यही फंडा था question में no paper is pen अभी यह paper वाला यहाँ पे pen के अंदर आ सकता है तो that means यह तीसरी conclusion जो है यह false है अभी बस यही था question में some books are pens अभी some books are pens तो हमेशा ही रहेगा some books are pens तो रहेगा ही रहेगा कोशन में देखिए ऐसा ही कोई ना कोई फंडा होता है इसमें paper वाले circle को घुमा दिया था इसमें देख लीजिए यह woman वाले circle को हमने घुमा दिया था आप कोई भी question देखेंगे ऐसे ही होगा कोई ना कोई circle बस घुमाने की यहाँ पे trick होती है कि यह circle घुमा गए यहाँ पे रख दिया बस that's it आपको जिस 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 डूणना है कि इस question में trick क्या है तो अभी मैंने सिर्फ basic करवाए है I think कल मैं आपको थोड़ से tricky question करवाऊंगा and per so reverse ilog हम करेंगे तो बस आज के लिए इतना ही बहुत छोटा से lecture था लेकिन यह बहुत जरूरी था आप students के लिए बहुत सारे students में request किया था सालॉक करवाए सालॉक के basics करवाए तो जो advanced level के students है जोनोंने बहुत अच्छे से त्यारियों already कर रखी है उनके लिए मैं एक workbook जो है जरूर कोशिश करें उसका explanation जो है वो साथ में available है तो आज के लिए इतना ही description पे जरूर जाके जो workbook है practice question जो है practice के लिए जो questions है ये आपको नीचे description में मिल जाएंगे और channel को प्लीज एक बार subscribe जरूर करें वीडियो को जरूर like करें आज के लिए इतना ही कल फिर से मुलाकात होगी कुछ समझ में नहीं है तो please comment कीजिए thank you and have a